नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं uttarakhand gk से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट और most expected question Uttarakhand police के एग्जाम के लिए, जो कि 18 दिसंबर को होने वाला है। 40 क्वेश्चन को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ से 61 से स्टार्ट है। इससे पहले हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने 60 क्वेश्चन डिस्कस करे थे और ये सारे क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड हैं। जो आपका uttarakhand police का एग्जाम होने वाला है उसमें किस टाइप की uttarakhand gk के क्वेश्चन आएंगे उसी टाइप के क्वेश्चन में इंक्लूड किए गए हैं। तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है और लास्ट में ये भी जरूर बताएं कितने क्वेश्चन के आंसर आपको पहले से आते थे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। तो क्वेश्चन है 61, उत्तराखण्ड में अद्वैत आश्रम कहाँ स्थित है? तो उत्तराखण्ड में अद्वैत आश्रम स्थित है चंपावत में। अब जो ये अद्वैत आश्रम है इसी को कहते हैं मायावती आश्रम। मायावती आश्रम कहाँ स्थित है? यह है चंपावत में। इसका दूसरा नाम क्या है? अद्वैत आश्रम। स्थापना कब हुई थी इसकी? स्थापना इसकी थी स्वामी विवेकानंद के शिष्यों ने 1899 में। कहाँ पर? चंपावत में। किसने किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद के दो शिष्य थे, एक थे स्वरूपानंद और दूसरा आपको याद रखना है कैप्टन सेवियर और उनकी पत्नी ने। ठीक है, तो इन्होंने जो है इसकी स्थापना की थी अद्वैत आश्रम की, कहाँ पर? चंपावत में। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, बाकी देखिए चंपावत में स्थित तालों के बारे में पूछा जाता है तो श्यामला ताल, झिलमिल ताल, ये जो है चंपावत में स्थित ताल है। इसके बाद देखिए कुछ और आश्रम जैसे ढोल आश्रम। ढोल आश्रम कहाँ स्थित है? ढोल आश्रम स्थित है अल्मोड़ा में। इसके बाद एक क्वेश्चन में आता है अनासक्ति आश्रम कहाँ पर स्थित है? तो अनासक्ति आश्रम स्थित है बागेश्वर में। तो ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है उत्तराखण्ड परिवहन निगम की स्थापना कब हुई? उत्तराखण्ड परिवहन निगम की स्थापना होती है उत्तराखण्ड राज्य के गठन के बाद। इससे पहले जो परिवहन निगम चलता था उत्तराखण्ड में वो उत्तर प्रदेश का था, लेकिन राज्य का खुद का परिवहन निगम बनता है 2003 में। 30 अक्टूबर 2003 इसका सही जवाब है। 30 अक्टूबर 2003 को उत्तराखण्ड परिवहन निगम की स्थापना होती है। 31 अक्टूबर से अपना कार्य प्रारंभ करते हैं, ये आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए परिवहन से संबंधित और क्वेश्चन, उत्तराखण्ड के वर्तमान परिवहन मंत्री कौन है? आपके एग्जाम में आ सकता है। तो चंदन रामदास, चंदन रामदास जो है उत्तराखण्ड के वर्तमान में परिवहन मंत्री हैं। अच्छा, जो उत्तराखण्ड के वाहनों में नंबर लिखे होते हैं U K zero one, U K zero two, तो इसकी शुरुआत कब से होती है? तो नवंबर 2007, नवंबर 2007 से इन नंबरों की शुरुआत होती है यूके सीरीज के नंबरों की। ठीक है, बाकी देखिए पूछा जाता है कुमाऊं मोटर्स ऑनर्स यूनियन यानी कि केमू की स्थापना कब होती है? तो 1939 में इसकी स्थापना होती है। ठीक है, इसके बाद अगर बात करें गढ़वाल मोटर्स की बात करें, गढ़वाल मोटर्स ऑनर यूनियन की बात करें तो 1941 में इसकी स्थापना होती है। तो दोनों की स्थापना के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन से ये आपको याद रखना है। बाकी जो एक अदर ऑप्शन है आपका 26 मार्च 2003, तो 26 मार्च 2003 को उत्तराखण्ड में औद्योगिक नीति आती है, वो भी नई वाली। ठीक है, नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब होती है? 26 मार्च 2003 को। और जो उत्तराखण्ड की प्रथम औद्योगिक नीति थी वो कब आती है? 2001 में आती है। ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा नृत्य प्रसिद्ध युद्ध नृत्य नहीं है? यानी कि यहाँ पर पूछा है युद्ध शैली का नृत्य नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, हरुल नृत्य। देखिए छोलिया नृत्य देखिए कुमाऊं का प्रसिद्ध नृत्य है और पौना नृत्य भोटिया जनजाति का प्रसिद्ध नृत्य है, ठीक है, पौना नृत्य। और सरो नृत्य जो है ये जो है गढ़वाल का प्रसिद्ध नृत्य है, बेसिकली टिहरी और उत्तरकाशी में ये फेमस है, ठीक है। तो ये तीनों जो है युद्ध शैली के नृत्य है। बाकी जो हरुल नृत्य है ये पांडवों की कथा पर आधारित नृत्य है, ठीक है। और ये जो है जौनसारी जनजाति का नृत्य है, जौनसारी, जौनसारी जनजाति का नृत्य है हरुल नृत्य। एक वाद्य यंत्र है रामतुला, ये इसमें बजाया जाना अनिवार्य है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही जवाब है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है उदय शंकर नृत्य एवं नाट्य अकादमी कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है उदय शंकर नृत्य एवं नाट्य अकादमी स्थित है अल्मोड़ा में। कब होती है इसकी स्थापना? 2003 में इसकी स्थापना होती है। उदय शंकर देखिए ये नर्तक थे काफ़ी फेमस, इन्हीं के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया है। अल्मोड़ा में स्थित है, ये आपको याद रखना है, स्थापना भी आपको याद रखनी है। कमेंट बॉक्स में आपको बताना है उत्तराखंड की जो संस्कृत अकादमी है वो कहाँ पर स्थित है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट है व्यास सम्मान से सम्मानित उत्तराखंड के प्रथम व्यक्ति कौन है? तो उत्तराखंड के प्रथम व्यक्ति कौन है जिन्हें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number A Ramesh Chand Shah. Ramesh Chand Shah को 2001 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था। इन्हीं को जो है 2014 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। 2015 में दिया गया था लेकिन 2014 के लिए दिया गया था, ठीक है। किस जनपद के हैं? अल्मोड़ा जनपद के हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए एक अदर ऑप्शन यहाँ पर है लीलाधर जगूड़ी, इनको भी व्यास सम्मान दिया गया है 2018 में। कब दिया गया है? 2018 में। ये किस जनपद के हैं? यह है टिहरी गढ़वाल जनपद की लीलाधर जगूड़ी। इनको जितने लोग उतने प्रेम के लिए जो है 2018 में व्यास सम्मान दिया गया था। लीलाधर जगूड़ी को साहित्य अकादमी कब दिया गया? तो साहित्य अकादमी इनको दिया जाता है 1997 में। तो ये आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। पढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है उत्तराखंड राज्य की दूसरी महिला राज्यपाल कौन है? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को आपको ठीक से पढ़ना है, यहाँ पर दूसरी महिला पूछा है तो दूसरी महिला राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। पहली कौन थी? तो पहली थी मार्गरेट अल्वा, दूसरी कौन है? दूसरी है बेबी रानी मौर्य। तो दो अभी तक की महिला राज्यपाल बनी है उत्तराखंड में, ये आपको याद रखना है। वर्तमान में कौन है जो कि आठवें क्रम की है? तो वो है गुरमीत सिंह। गुरमीत सिंह जो है वर्तमान में उत्तराखंड के राज्यपाल हैं। उत्तराखंड के पहले राज्यपाल कौन थे? उत्तराखंड के पहले राज्यपाल थे सुरजीत सिंह बरनाला, ये भी आपको याद रखना है। और अदर जो दो ऑप्शन है यहाँ पर, कल्पना सैनी, ये जो है हाल ही में ही राज्यसभा सांसद बनी है, राज्यसभा सदस्य बनी है कल्पना सैनी। ऋतु खंडूरी वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष हैं और उत्तराखंड की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन है? ऋतु खंडूरी हैं। इस प्रश्न से आपको ये याद रखना है।
नेक्स्ट है, हाल ही में ग्राम्य विकास एवं पलायन आयोग का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो ग्राम्य विकास एवं पलायन आयोग का नाम जो है 2022 में चेंज कर दिया है। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इसका सही जवाब है पलायन निवारण आयोग, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। इसकी स्थापना कब होती है? 2017 में इसकी स्थापना होती है, ठीक है। बुक्स में आपको मिलेगा 17 सितंबर 2017, लेकिन इसके जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर है अगस्त 2017। और एक बार ये क्वेश्चन आ गया एग्जाम में, आयोग ने भी इसका आंसर अगस्त 2017 माना है, ठीक है। तो अगस्त 2017 आप याद रखिए, अगस्त नहीं होता है, वहां पर ऑप्शन होता है 17 सितंबर 2017, तो आप 17 सितंबर 2017 कर दोगे, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पर और आयोग का आंसर जो है वो अगस्त 2017 है। इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसके प्रथम अध्यक्ष थे टी एस आर प्रथम, यानी कि त्रिवेंद्र सिंह रावत इसके जो है प्रथम अध्यक्ष थे, ठीक है। त्रिवेंद्र सिंह रावत इसलिए इसके प्रथम अध्यक्ष थे क्योंकि इसका जो अध्यक्ष होता है वो होता है राज्य का मुख्यमंत्री। तो 2017 में गठन होता है, उस टाइम पर मुख्यमंत्री कौन होते हैं? त्रिवेंद्र सिंह रावत। अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो अभी है पुष्कर सिंह धामी, ठीक है, पुष्कर सिंह धामी जो है इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं, ये आपको याद रखना है। पहले इसका नाम था ग्राम्य विकास एवं पलायन आयोग, अभी इसका नाम चेंज करके हो गया है पलायन निवारण आयोग। करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में हिमस्खलन हादसे में, तो एवलांच एक हादसा हुआ था उत्तरकाशी में, उसमें जो है सविता कंसवाल का निधन हो गया है, वे संबंधित थी। तो ये थी पर्वतारोही, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। सविता कंसवाल थी पर्वतारोही, इनका हाल ही में निधन हो गया है 2022 में एवलांच हादसे में। और इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको याद रखना है, 12 मई 2022 को इन्होंने माउंट एवरेस्ट का सफल आरोहण किया था, ठीक है। कब किया था? 12 मई 2022 को। और ये किस जनपद से संबंधित थी? तो ये उत्तरकाशी जनपद से संबंधित थी, आपको ये याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में किस मुगल शहजादे ने श्रीनगर गढ़वाल में शरण ली थी? तो सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में गढ़वाल में शरण लेने वाला मुगल शहजादा था सुलेमान शिकोह, जो कि दारा शिकोह का बेटा था, ठीक है। तो ये गढ़वाल आता है सोलह सौ अट्ठावन में। इसको शरण किसने दी थी? पृथ्वीपति शाह ने। पृथ्वीपति शाह ने जो है इसको शरण दी थी। उस टाइम पर गढ़वाल का जो शासक कौन था? पवार शासक, वो था पृथ्वीपति शाह। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में हुई थी। कब हुई थी आपको ये बताना है। पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय जो है भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है, जिसकी स्थापना होती है 17 नवंबर 1960 को। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। कब होती है स्थापना? 17 नवंबर 1960, कृषि विश्वविद्यालय जो कि पंतनगर में स्थित है। अगला प्रश्न है, हिमालय के लिए उत्तराखंड आजीविका सुधार प्रोजेक्ट ULI पी एच प्रबंधित किया जाता है? तो ये किया जाता है उत्तराखंड ग्राम्य विकास समिति द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, आपको ये याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का उप कार्यालय स्थापित किया गया। तो भारतीय रिजर्व बैंक का एक उप कार्यालय जो है स्थापित किया गया उत्तराखंड में जून 2006 में, कहाँ पर? देहरादून में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, जून 2006 में आरबीआई का एक उप कार्यालय जो है उत्तराखंड में स्थापित किया गया। बैंकिंग की बात करें उत्तराखंड में तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है, उत्तराखंड ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई? उत्तराखंड ग्रामीण बैंक, इसकी स्थापना होती है 2012 में। 1 नवंबर 2012 में चार बैंकों को मर्ज करके जो है उत्तराखंड ग्रामीण बैंक की स्थापना की जाती है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के आधार पर निम्नलिखित जिलों को जनसंख्या के आधार पर आरोही क्रम में लिखी। देखिए आरोही क्रम होता है बढ़ता हुआ क्रम, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर, सबसे पहले सबसे कम आएगा फिर बढ़ते हुए जाएगा, ठीक है। तो इसके हिसाब से देखिए अगर बात करें, पहले बात कर लेते हैं उत्तराखंड में सबसे अधिक किसकी है? सबसे अधिक है हरिद्वार की, लगभग 18 लाख प्लस है। सबसे कम है रुद्रप्रयाग की, 2,42,000 के आसपास है, सबसे कम है रुद्रप्रयाग की। तो यानी कि सबसे पहले आएगा रुद्रप्रयाग, इसके बाद है चंपावत, इसके बाद आता है बागेश्वर, इसके बाद आता है चमोली। तो चमोली ऑप्शन में नहीं है, इसके बाद आएगा यहाँ पर उत्तरकाशी। तो पहले आएगा तीसरे नंबर वाला, फिर आएगा चंपावत यानी कि चौथे नंबर वाला, फिर आएगा बागेश्वर दूसरे नंबर वाला एक। तो चौंतीस इक्कीस जो है वो सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, ये इसका सही क्रम है। तो जनसंख्या में देखिए टॉप फोर आपको याद रखने हैं, टॉप फोर जो है अधिकतम वाले, टॉप फोर जो है मिनिमम वाले, ये जनसंख्या में आपको याद रखने हैं। जनसंख्या में आप जो है साक्षरता पढ़ो या आप लिंगानुपात पढ़ो या दशक की वृद्धि दर पढ़ो, तो ये सब जो है टॉप फोर आप याद रख लीजिए, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में महिलाओं को पंचायतों में 50% आरक्षण कब दिया गया? तो देखिए पहले उत्तराखंड में पंचायतों में आरक्षण जो था वो था तैंतीस परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट। इसको बढ़ाकर 50% कब किया गया? इसको बढ़ाकर 50% किया गया 12 मार्च 2008 को। अच्छा, उस टाइम पर मुख्यमंत्री कौन थे? तो बीसी खंडूरी उस टाइम पर मुख्यमंत्री थे। कौन थे? बीसी खंडूरी, ये आपको याद रखना है। कितने प्रतिशत से बढ़ाकर कितना किया गया? 33% से बढ़ाकर 50% किया गया उत्तराखंड की महिलाओं को पंचायतों में, जो त्रिस्तरीय चुनाव होते हैं उसमें 50% आरक्षण जो है महिलाओं को दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में अशोक का शिलालेख स्थित है। तो अशोक का उत्तराखंड में शिलालेख स्थित है कालसी देहरादून में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। इसकी खोज कब की जाती है? तो फॉरेस्ट द्वारा इसकी खोज की जाती है 1860 में, ठीक है। और ये कब का है? तो दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व का है, ठीक है, दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व का, ये आपको याद रखना है। किस लिपि का इसमें प्रयोग किया गया है? तो ब्राह्मी लिपि का इसमें प्रयोग किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। कालसी में स्थित है अशोक का शिलालेख, जहां से हमें जो है इतिहास के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है।
नेक्स्ट प्रश्न है, टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलयीकरण कब हुआ था? तो टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय हुआ था एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। ये डेट जो है अच्छे से याद कर लीजिएगा, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको आप मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन में रखेंगे क्योंकि ये बहुत बार आता है एग्जाम में। तो एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय हुआ था। टिहरी रियासत के अंतिम शासक कौन थे? तो वो थे मानवेंद्र शाह, ठीक है, मानवेंद्र शाह, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने सबसे पहले किस नदी को जीवित प्राणी का दर्जा दिया? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। अब देखिए इसका आंसर इनमें से कोई नहीं क्यों है? क्योंकि देखिए सबसे पहले दिया गया था गंगा को, फिर उसी साल दिया गया यमुना को भी जीवित प्राणी का दर्जा। दो ऐसी नदियां हैं जिनको जीवित प्राणी का दर्जा दिया गया है। अगर ये डी ऑप्शन नहीं होता तो इसका आंसर होता यमुना, ठीक है। इन दो नदियों को जीवित प्राणी का दर्जा दिया गया है, ये जो है लिविंग एंटिटी है गंगा और यमुना। और दो ग्लेशियर को भी जो है जीवित प्राणी का दर्जा दिया गया है, वो है गंगोत्री और यमुनोत्री। ये दोनों आपको याद रखना है, बहुत बार एग्जाम आते हैं। गंगोत्री यमुनोत्री को जीवित प्राणी का दर्जा दिया गया है, गंगा और यमुना को भी जीवित प्राणी का दर्जा दिया गया है। कब दिया गया? 2017 में, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, बालगंगा सहायक नदी है। तो बालगंगा सहायक नदी है भिलंगना की। भिलंगना का उद्गम होता है खतलिंग ग्लेशियर से। कहाँ से होता है? जो कि टिहरी में स्थित है खतलिंग ग्लेशियर, यहाँ से इसका उद्गम होता है। और ये जो भिलंगना है ये सहायक नदी है किसकी? भागीरथी की सहायक नदी है। गणेश प्रयाग यानी कि पुरानी टिहरी पर जो है ये भागीरथी से मिलती है। लेकिन ये भिलंगना है, इसकी भी एक सहायक नदी है जिसका नाम है बालगंगा। क्या नाम है इसका? बालगंगा। किसकी सहायक नदी है? भिलंगना की, जो कि घनसाली नामक स्थान पर भिलंगना से मिलती है। ये आपको याद रखना है। बालगंगा की भी एक प्रमुख सहायक नदी है धर्मगंगा, जो कि बूढ़ा केदार नामक स्थान पर मिलती है। किससे? बालगंगा से। इसका नाम है धर्मगंगा, ठीक है। धर्मगंगा किसकी सहायक नदी है? बालगंगा की, जो कि बूढ़ा केदार में मिलती है। इसके बाद घनसाली नामक स्थान पर ये बालगंगा मिल जाती है किसमें? भिलंगना में। फिर भिलंगना आगे जाकर गणेश प्रयाग में मिल जाती है किसमें? भागीरथी में। तो ये आपको याद रखना है, भिलंगना की सहायक नदी है बालगंगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन अल्मोड़ा अखबार का संपादक नहीं रहे? तो अल्मोड़ा अखबार शुरू होता है अठारह सौ इकहत्तर से और ये चलता है उन्नीस सौ अठारह तक, ठीक है, उन्नीस सौ अठारह में बंद हो जाता है। इसके पहले संपादक थे बुद्धि बल्लभ पंत, बुद्धि बल्लभ पंत। इसके बाद देखिए कौन कौन इसके संपादक थे, तो जीवानंद जोशी इसके संपादक थे, ठीक है, मुंशी इम्तियाज अली इसके संपादक थे, और आपको याद रखना है सर्वानंद सनवाल जो है इसके संपादक थे, और बद्रीदत्त पांडे लास्ट में इसके संपादक रहते हैं, बद्रीदत्त पांडे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्रीदेव सुमन जो है इसके संपादक नहीं थे। इसको आप ऐसे ही एलिमिनेट कर सकते थे, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, यशोधर मठपाल का नाम किस विद्या से जुड़ा हुआ है? तो यशोधर मठपाल जुड़े हैं चित्रकला से। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है, चित्रकला से जुड़े हैं, इतिहासकार भी हैं, ठीक है। यशोधर मठपाल ने देखिए लोक संस्कृति संग्रहालय की स्थापना की थी। लोक संस्कृति संग्रहालय जो कि कहाँ पर है? खुटानी भीमताल में, खुटानी भीमताल में स्थित है। 1983 में इसकी स्थापना होती है। यशोधर मठपाल ने कुमाऊं पेंटिंग लिखी थी, कुमाऊं की चित्रकला।
ठीक है, तो ये आपको यशोधर मठपाल से याद रखना है और बहुत सारे एंशिएंट हिस्ट्री के क्वेश्चन भी जो है यशोधर मठपाल से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, उत्तराखंड में पंचायती राज अधिनियम कब लागू होता है? मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन ये भी है, ठीक है, बहुत बार एग्जाम आ चुका है। तो इसका सही जवाब है उत्तराखंड में पंचायती राज अधिनियम लागू होता है 4 अप्रैल 2016 को। कब लागू होता है? 4 अप्रैल 2016 को। इसमें संशोधन कब होता है? इसमें संशोधन होता है 2019 में। 2019 में इसमें संशोधन होता है, लेकिन लागू कब होता है? 4 अप्रैल 2016 को। अब देखिए इतनी लेट क्यों लागू होता है? इससे पहले जो उत्तराखंड में पंचायती राज चल रहा था वो जो है उत्तर प्रदेश के ही हम अधिनियम को फॉलो कर रहे थे, ठीक है, लेकिन खुद का जो अधिनियम लागू होता है वो होता है 2016 में, 4 अप्रैल 2016 को। ये आपको याद रखना है। 2019 में इसमें संशोधन किया जाता है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, नैनीताल में सबसे बड़ा भूस्खलन कब हुआ? तो नैनीताल में सबसे बड़ा भूस्खलन हुआ था 18 सितंबर 1880 को। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है, हेनरी रैमजे के टाइम पर हुआ था ये, ठीक है। और इससे पहले भी एक भूस्खलन हुआ था अठारह सौ सड़सठ में। इसके बाद जो है अठारह सौ सड़सठ में ही हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन जो है हेनरी रैमजे ने किया था। लेकिन इसके बाद दोबारा से जो है भयंकर एक भूस्खलन होता है 1880 में, 18 सितंबर 1880 को। ये बहुत बार एग्जाम आता है। और उत्तराखंड के एग्जाम में देखिए दो तीन भूकंप भी आपको याद रखने हैं। एक तो आपको याद रखना है 1991 का भूकंप, ये कहाँ आया था? उत्तरकाशी में। फिर इसके बाद देखिए 1999 का भूकंप जो है ये, ये चमोली में आया था, ठीक है, चमोली, ये भी एग्जाम में बहुत बार आता है। 1803 में जो है गढ़वाल में आया था भूकंप, ठीक है। तो ये जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, टिहरी रियासत के किस राजा को अपने नाम से शहर स्थापना की परंपरा शुरू करने का श्रेय जाता है? तो टिहरी रियासत में देखिए आपने परंपरा देखी होगी, नरेंद्र नगर, प्रताप नगर और कीर्ति नगर। तो ये सारे जो नगर हैं अपने नाम पर रखे गए थे टिहरी रियासत के नरेशों द्वारा। तो इसका श्रेय जाता है प्रताप शाह को। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। प्रताप शाह ने 1887 में सबसे पहले अपने नाम पर शहर की स्थापना की थी। इसके बाद 1894 में जो है कीर्ति नगर की स्थापना होती है कीर्ति शाह द्वारा। फिर 1921 में नरेंद्र नगर की स्थापना होती है नरेंद्र शाह द्वारा। तो ये आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, सबर नाम से भी जानी जाने वाली कुमाऊं की प्राचीन जाति है। कुमाऊं क्या उत्तराखंड का होगा यहाँ पर। उत्तराखंड की जो प्राचीन प्रजाति है, पूरा प्रजाति है, वो सबर नाम से जानी जाती है, कौन सी है? तो इसका सही जवाब है कोल, ठीक है। मुंड और सबर, मुंड और सबर के नाम से जाना जाता है कोलू को, ठीक है। ये इनका एक नाम है, प्राचीन नाम है, ये आपको याद रखना है, मुंड और सबर। और भील किसे कहा गया है स्कंद पुराण में? भील ये कहा गया है किरातू को, किरातू को कहा गया है भील। इनको कीर किन्नर भी कहा जाता है और भील भी कहा जाता है किरातू को, और मुंड और सबर कहा जाता है कोलू को। ये आपको याद रखना है। कोल उत्तराखंड की सबसे प्राचीन पूरा प्रजाति है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, बासुकी ताल स्थित है। तो बासुकी ताल स्थित है ऑप्शन नंबर ए केदारनाथ के निकट। कहाँ पर स्थित है? केदारनाथ के निकट। ये आपको याद रखना है। बासुकी ताल का पानी कैसा होता है? लाल होता है, ठीक है, लाल होता है। और ये नीले कमल के लिए भी प्रसिद्ध है, नीले कमल के लिए प्रसिद्ध ताल है बासुकी ताल।
नीले कमल और ब्रह्म कमल के भी प्रसिद्ध है बासुकी ताल, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है धनुष तीर्थ कहलाता है। तो धनुष तीर्थ किसका पुराना नाम है यहाँ पर पूछा है। तो धनुष तीर्थ जो है टिहरी का पुराना नाम है। ये पुरानी जो टिहरी थी ना, इसका पुराना नाम है धनुष तीर्थ, ये आपको याद रखना है। रुद्रप्रयाग का पुराना नाम है पुनाड़ या रुद्रावर्त, ठीक है। केदारनाथ का पुराना नाम है भृंगतुंग, भृंगतुंग, ये आपको रखना है। और ऋषिकेश का पुराना नाम है कुब्जामृक और वीरभद्र, वीरभद्र, ये ऋषिकेश का पुराना नाम है। नेक्स्ट है एकीकृत औद्योगिक नीति 2008 के अंतर्गत चमोली जनपद को किस श्रेणी में रखा गया है? तो ये नीति जो है 2008 में आती है। इसमें देखिए उत्तराखंड के जो जनपद हैं उनको दो श्रेणी में बांटा जाता है, एक ए श्रेणी, दूसरा बी श्रेणी। ए श्रेणी में वो डिस्ट्रिक्ट आते हैं जहां पर जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत कम है, जैसे कि उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और चंपावत, ठीक है। और बाकी जो बसते हैं वो आते हैं बी श्रेणी में। लेकिन इसमें से आपको दो डिस्ट्रिक्ट हटाने हैं, एक तो आपको हटा देना है डिस्ट्रिक्ट उधम सिंह नगर और हरिद्वार, इन दोनों को जो है किसी भी श्रेणी में शामिल नहीं किया गया है। तो अब आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है तो इनको आप याद रखेंगे कि ए श्रेणी में है उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और चंपावत, और बाकी जो बसते हैं वो है बी श्रेणी में, उधम सिंह नगर और हरिद्वार को आपको किसी श्रेणी में नहीं रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी, श्रेणी ए में रखा गया है चमोली जनपद को। नेक्स्ट है उत्तराखंड राज्य गठन के बाद अंतरिम विधानसभा में कुल कितने सदस्यों की संख्या थी? तो ये थी थर्टी। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। कितनी थी सदस्यों की संख्या? टोटल थर्टी थी, ठीक है, तीस थी। और अभी कितनी है? तो अभी सत्तर है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है मध्य हिमालय का पुरातत्व नामक पुस्तक के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं यशवंत सिंह कटोच, ठीक है। कौन है? यशवंत सिंह कटोच, आपको याद रखना है। और एक और बुक इनकी याद रखनी है, उत्तराखंड का नवीन इतिहास जो है, ये भी इन्हीं की बुक है, यशवंत सिंह कटोच की। अगला प्रश्न है उत्तराखंड के किस जनपद का लिंगानुपात सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक लिंगानुपात है अल्मोड़ा जनपद का। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। सबसे कम कहाँ का है? सबसे कम है हरिद्वार का। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड का लिंगानुपात कितना है? नौ सौ तिरसठ, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। 2001 के हिसाब से करें तो नौ सौ बासठ, एक जो है बड़ा है 2001 से लेकर के 2011 तक, ठीक है। तो ये भी आपको याद होना चाहिए 2001 में कितना था, 2011 में कितना था, क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन आयोग पूछता है कि 2001 से 2011 तक जो है कितना बड़ा है, कितना घटा है। तो ये आते क्वेश्चन अगर आपको याद होगा तो आप अपने आप जो है वहाँ पर कैलकुलेट कर सकोगे। और राष्ट्रीय औसत की बात करें तो भारत का कितना है? नौ सौ तैंतालीस, ठीक है, ये भी आपको याद होना चाहिए। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है निम्न में से देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि, समग्र पापों का विनाशक कहाँ कहा गया है? तो ये कहा गया है महाभारत में। महाभारत में देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि, समग्र पापों का विनाशक कहा गया है। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। देवप्रयाग में जो है भगवान राम का मंदिर है, रघुनाथ मंदिर है, भगवान राम का रघुनाथ मंदिर है जो कि द्रविड़ शैली में बना है। देवप्रयाग में दो नदियों का संगम होता है, एक है भागीरथी, दूसरा है अलकनंदा। फिर इसके बाद जो आगे को नदी जाती है उसका नाम होता है गंगा।
ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। महाभारत में जो है देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि और समग्र पापों का विनाशक कहा गया है। और देवप्रयाग में जो है प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर स्थित है जो कि द्रविड़ शैली में बना है और यहाँ पर भगवान राम ने जो है तपस्या भी की थी। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है उन्नीस में दसौली ग्राम स्वराज मंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये की थी चंदी प्रसाद भट्ट ने। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। कहाँ पर की थी? गोपेश्वर चमोली में की थी दसौली ग्राम स्वराज मंडल की स्थापना। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चंदी प्रसाद भट्ट ने जो है एक संस्था की भी स्थापना की थी चिपको आंदोलन को गति देने के लिए, जिसका नाम है डालियों का दगड़िया। डालियों का दगड़िया 1970 में इसकी स्थापना की थी। चंदी प्रसाद भट्ट को जो है उन्नीस सौ बयासी में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी दिया गया था, जो कि एशिया का नोबेल पुरस्कार है, ये आपको याद रखना है। वहीं 2013 में इनको गांधी पीस प्राइज भी दिया जाता है। कब दिया जाता है? 2013 में। नेक्स्ट है कार्तिकेयपुर राज्य में द्वितीय परिवार का संस्थापक था। तो कार्तिकेयपुर राज्य की हम बात करते हो तो तीन परिवार थे, एक बसंत देव का परिवार था, दूसरा परिवार था निम्बर देव का, तीसरा परिवार था इच्छर देव का। ठीक है, तो द्वितीय परिवार का जो संस्थापक था वो था निम्बर देव। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निम्बर देव। निम्बर देव परिवार का अंतिम जो शासक था वो था भूदेव। भूदेव, ठीक है, निम्बर देव के बाद आता है इष्टगण, इष्टगण के बाद आता है ललित सूरदेव, फिर आता है भूदेव। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है 1921 में गठित कुमाऊं फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का अध्यक्ष चुना गया। तो अप्रैल 1921 में, ठीक है, इसका गठन होता है फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का और इसका अध्यक्ष चुना जाता है पी विंडम को। उस टाइम पर ये तत्कालीन जो है कुमाऊं कमिश्नर था पर्सी विंडम, इसी को जो है इसका अध्यक्ष चुना जाता है। आपको ये याद रखना है। बहुत बार आता है एग्जाम में फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन कब होता है? 1921 में होता है। इसका अध्यक्ष चुना जाता है पर्सी विंडम को। नेक्स्ट है निम्न में से किसने हर्षदेव जोशी को विभीषण की संज्ञा दी थी? तो हर्षदेव जोशी को विभीषण की संज्ञा दी थी राहुल सांकृत्यायन ने। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। कैप्टन हेयरसी ने जो है हर्षदेव जोशी को अल वार्विक की संज्ञा दी थी कि ये भी आपको याद रखना है। और एटकिंसन ने जो है एटकिंसन ने जो है हर्षदेव जोशी को राष्ट्रद्रोही की संज्ञा दी थी। तो ये आपको याद रखने हैं पॉइंट, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है राज्य में सबसे पहले डाक व्यवस्था 1815 ईस्वी में अल्मोड़ा से डैश के मध्य शुरू की गई। तो सबसे पहले उत्तराखंड में डाक व्यवस्था शुरू की जाती है 1815 में अल्मोड़ा से श्रीनगर के मध्य। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है मसूरी में आयोजित पर्वतीय जन विकास सम्मेलन में उत्तराखंड क्रांति दल का गठन हुआ। कब हुआ यहाँ पर पूछा है, ठीक है, तो उत्तराखंड क्रांति दल का गठन होता है 24-25 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी को, यानी कि 1979 को।
कहाँ पर होता है? मसूरी में होता है, ठीक है। इसके पहले अध्यक्ष कौन बनते हैं? तो देवी दत्त पंत, डी डी पंत जो है इसके पहले अध्यक्ष बनते हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, पवार या परमार शासकों द्वारा किसे स्वर्णिम विजेता की उपाधि दी गई? तो स्वर्णिम विजेता की उपाधि दी गई थी कालो सिंह भंडारी को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। ये पिता किसके थे? माधो सिंह भंडारी के, ठीक है। माधो सिंह भंडारी जो है बहुत बार एग्जाम आता है, अब मानसा के टाइम पर थे, ठीक है। और तुमुल के युद्ध में जो है ये वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं, ये भी एग्जाम आता है तुमुल युद्ध के बारे में, तो ये भी आपको याद रखना है माधो सिंह भंडारी से। गर्भ भंजक भी इनको कहा जाता है माधो सिंह भंडारी को, ठीक है। और इन्हीं के पिता जो कालो सिंह भंडारी थे, इनको पवार शासकों ने स्वर्णिम विजेता की उपाधि दी थी। नेक्स्ट है, किस प्रशस्ति में कृतपुर राज्य को गुप्त साम्राज्य के अधीन बताया गया है? तो ये बताया गया है प्रयाग प्रशस्ति में, जो कि किसका है? समुद्रगुप्त का है प्रयाग प्रशस्ति लेख, जिसको हरिशरण ने लिखा था, ठीक है। ये आपको याद होना चाहिए। और इसी में जो है कृतपुर राज्य, यानी कि जो उत्तराखंड का एरिया है, उसमें हिमाचल का एरिया है, इसको जो है गुप्त साम्राज्य के अधीन बताया था, ठीक है। कृतपुर की बात कर रहे हैं यहाँ पर, कार्तिकेयपुर की नहीं कर रहे हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हीरामणि और पिनौरा ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो हीरामणि और पिनौरा दोनों ग्लेशियर स्थित हैं पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। बाकी कौन कौन से ग्लेशियर हैं पिथौरागढ़ में? तो नामिक आपको याद रखना है, नामिक। दूसरा आपको याद रखना है पॉन्टिंग, ठीक है। तीसरा आपको याद रखना है मिलम, ठीक है। चौथा आपको याद रखना है रालम, पांचवा आपको याद रखना है हीरामणि, छठा आपको याद रखना है पिनौरा। ये सभी जो है पिथौरागढ़ जनपद में स्थित ग्लेशियर हैं। तो ये क्वेश्चन जो है 40 क्वेश्चन हमने डिस्कस किए uttarakhand gk से संबंधित, जो कि उत्तराखंड पुलिस के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, आपको याद रखने हैं। तो ये इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.